नमस्कार, आप सभी का डीजी स्कूल में स्वागत है। आज हम लोग कक्षा सात का प्रायोगिक ज्यामिति जो हम लोग पढ़ रहे थे उसको हम लोग आगे बढ़ाते हैं, प्रश्नावली सत्रह दशमलव दो। ठीक है, तो हम लोग शुरू करते हैं सत्रह दशमलव दो। इसमें करना यह है, त्रिभुज की रचना करना है जब त्रिभुज की तीनों भुजा दी हुई हो तो। तो हम लोग आज यहाँ पे सीखेंगे कि कैसे हम लोग जब तीनों भुजा त्रिभुज का दिया होता है तो कैसे त्रिभुज बनाते हैं। तो पहला क्वेश्चन कहता है, त्रिभुज पी क्यू आर की रचना कीजिए जिसमें पी क्यू बराबर चार पॉइंट चार सेंटीमीटर दिया हुआ है, क्यू आर बराबर छः सेंटीमीटर है और पी आर बराबर पाँच दशमलव तीन सेंटीमीटर है। तो हम लोग इसमें से कोई एक भुजा हम लोग ले लेते हैं। तो हम यहाँ पर लिए हैं क्यू आर बराबर छः सेंटीमीटर। तो हम एक रेखा खंड ऐसे लिए और इसको यहाँ पे काट लिए, इसका नाम हम लोग रखे क्यू आर, ये क्यू और ये आर, जिसकी दूरी हो गई छः सेंटीमीटर। क्लियर है। इसके बाद हम लिखें क्यू को केंद्र मानकर छः सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप खींचेंगे हम लोग। तो ये हम लोग स्केल पर रख करके इसको ऐसे हम लोग नाप लेंगे और यहाँ से यहाँ छः सेंटीमीटर हम लोग ऐसे मान लीजिए, ये हम मान रहे हैं कि छः सेंटीमीटर ऐसे हम लोग रख करके काटेंगे। सॉरी, यहाँ पे ये कहता है पी चार पॉइंट चार सेंटीमीटर, तो यहाँ रख करके हम लोग ऐसे काट लेते हैं। तो ये मेरा मान लीजिए यहाँ कंपास रखेंगे हम लोग, ऐसे काटे हैं तो ये मेरा कटा ऐसे। इसके बाद हम लोग छः सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप खींचे, आर को केंद्र मानकर, अब हम यहाँ केंद्र मारेंगे मानेंगे और पाँच दशमलव तीन हम लोग ऐसे काटेंगे, यहाँ रख करके ये ऐसे काटे, तो ये जो जहाँ कटा इसका नाम रखेंगे हम लोग P, है ना, जो P पर प्रतिच्छेद करती है। फिर बोलते हैं Q को P से मिला देंगे हम लोग ऐसे और P को R से हम लोग ऐसे मिला देंगे। ठीक है, तो ये मेरा जो है इसका ना, नाम लिख देते हैं, ये छः सेंटीमीटर, PQ मेरा हो गया चार पॉइंट चार सेंटीमीटर, ये काटे थे हम लोग, और ये पाँच दशमलव तीन सेंटीमीटर है ना, इसलिए मेरा ये बन गया पी क्यू आर, ये त्रिभुज हो गया जिसकी तीनों भुजा दी हुई है। सबसे पहला काम हम लोग क्यू आर रेखा खंड ले लेंगे छः सेंटीमीटर का, क्यू से एक चाप लेकर के हम लोग ऐसे काटे चार दशमलव चार सेंटीमीटर का, आर पे पाँच दशमलव तीन लेकर के हम लोग इसको ऐसे काटेंगे, जहाँ ये कटेगा, जहाँ प्रतिच्छेद किया इसका नाम पी रखेंगे, पी को क्यू से मिलाएंगे, पी को आर से मिलाएंगे, इस प्रकार पी क्यू आर त्रिभुज बन गया। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि सात सेंटीमीटर भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए।
तो एक भुजा दी हुई है सात सेंटीमीटर और यह है समबाहु। समबाहु कहते किसको हैं हम लोग? जिसकी तीनों भुजा बराबर हो, मतलब तीनों भुजा सात सात सेंटीमीटर का होगा। तो सबसे पहला काम हम लोग करते हैं कि कोई एक रेखाखंड लेते हैं, स्केल से नाप लेंगे हम लोग ऐसे, और ये इसका लंबाई मान लीजिए है सात सेंटीमीटर, ठीक है। इसका नाम रख दिए हम लोग ए और इसका बी। फिर क्या करते हैं हम लोग, कंपास पे सात सेंटीमीटर का ऐसे नापेंगे हम लोग और यहाँ से ऐसे काटेंगे। तो पहले ए से रख करके हम लोग ऐसे काटेंगे, फिर बी से रख करके ऐसे काटेंगे। जहाँ काटेगा उसका नाम सी रखेंगे। सी को ए से मिला देंगे और सी को बी से मिला देंगे। तो ये भी सात सेंटीमीटर, ये भी सात सेंटीमीटर, तीनों भुजा सात सात सेंटीमीटर हो गया। इस तरह से ए बी सी, इसलिए ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज बना, हो गया। हम लोग यहाँ पे लिख दिए हैं कि एक रेखाखंड ए बी बराबर सात सेंटीमीटर लेंगे और ए को केंद्र मान करके सात सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप हम लोग खींच देंगे। जो ये दोनों चाप कहाँ कटेगा, बिंदु सी पर प्रतिच्छेद करेगा। फिर ए को सी से मिला देंगे, बी को सी से मिला देंगे। तो ए बी सी को मिला दिए हम लोग, तो ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज बन गया जिसकी तीनों भुजाएं सात सात सेंटीमीटर हैं। सत्रह दशमलव तीन आज हम लोग अभी करते हैं। इसमें कुल क्वेश्चन चार है, जिसमें से सब क्वेश्चन एक ही जैसा है। हम क्वेश्चन नंबर एक पहले लेते हैं। इसमें हम लोग को करना क्या है, तो दो भुजाओं और उनके बीच का कोण के आधार पर त्रिभुज की रचना करना है। मतलब हम लोग को दो ठो भुजा दिया हुआ है और उसके बीच का कोण दिया हुआ है। जैसे हम लोग एक एग्जाम्पल ले लें यदि, तो मान लीजिए कि एक भुजा ये है, एक भुजा ये है, और इसके बीच का ये कोण दिया हुआ है, ये भी मान लीजिए दिया हुआ है, ये भी मान लीजिए दिया हुआ है, ठीक है। ये दोनों भुजा और ये बीच का कोण दिया हुआ है, तो हम लोग को त्रिभुज को बनाना है। तो पहला क्वेश्चन कहता है त्रिभुज एबीसी की रचना करें जिसमें ए बी बराबर तीन दशमलव आठ सेंटीमीटर है और कोण ए बराबर साठ डिग्री है और ए सी बराबर पाँच। तो हम लोग ए बी दिया हुआ है, ए सी दिया हुआ है, उसके बीच का कोण दिया हुआ है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि एक रेखाखंड खींचते हैं जिसकी लंबाई कितनी है, तीन दशमलव आठ सेंटीमीटर। हम लोग ऐसे रखेंगे, ये स्केल से नापेंगे हम लोग तीन दशमलव आठ सेंटीमीटर। इसका नाम ए और इसका नाम बी। क्लियर है। अब कहता है कोण ए बराबर साठ डिग्री, तो जब तक हम लोग कोण ए नहीं बनाएंगे तब तक हम लोग ये लाइन को नहीं ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले हम लोग कोण बना के देखते हैं। तो कोण बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग ए पर बोला है साठ डिग्री का कोण बनाने के लिए, तो देखिएगा ना आप, यहाँ हम लोग ऐसे रखेंगे कंपास को और यहाँ से ऐसे करके हम लोग एक लाइन, हम लोग ये चाप खींच देंगे ऐसे। इसके बाद हम लोग इसको यहाँ रखेंगे और यहाँ से यहाँ काटेंगे, तो ये यहाँ से यहाँ ऐसे काट देंगे। ये जो कटेगा इसके बाद हम लोग इसको ऐसे बढ़ा देंगे। फिर यहाँ हम लोग एक चाप लेंगे, ए सी पाँच सेंटीमीटर का चाप ले लेंगे, तो पाँच सेंटीमीटर ऐसे लेकर के हम लोग इसको काट देंगे, ठीक है। मान लीजिए कि ये यहाँ कटता है, इसका नाम रखेंगे सी, ये वाला हो गया पाँच सेंटीमीटर। इसके बाद क्या करेंगे, बी को सी से मिला देंगे हम लोग, तो ये बन गया मेरा ए बी सी त्रिभुज। तो यहाँ पर यही कहा था कि रेखाखंड ए बी बराबर तीन दशमलव आठ सेंटीमीटर खींच लेंगे हम लोग, कोण ए पर साठ डिग्री का कोण बना देंगे, इसको लिख देंगे हम लोग साठ डिग्री। उसके बाद हम लोग ए को केंद्र मानकर पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या का चाप खींचेंगे, यहाँ रखें, यहाँ चाप खींचे पाँच सेंटीमीटर का, जो सी पर कटेगा। बी को सी से मिला देंगे, ये बी को और सी को मिला देंगे हम लोग, ए बी सी अभिष्ट त्रिभुज हुआ, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर ना इसका बाकी दो तीन चार जो क्वेश्चन है एक ही जैसा है, सिर्फ हम लोग को करना यहाँ पर ये है कि हम लोग यहाँ पे नब्बे डिग्री का कोण बनाने, तीस डिग्री का कोण बनाने, ये हम लोग यहाँ पे हम आपको सिखा देते हैं। बाकी क्वेश्चन को आप अपने खुद कीजिएगा। तो आइए हम लोग देखते हैं कैसे कोण बनाते हैं। सो तो देखिए, ये एक रेखाखंड ले लेंगे हम लोग, यहाँ कंपास रखेंगे हम लोग ऐसे, और इस पे हम लोग ये ऐसे बना लेंगे हम लोग, ये यहाँ रख करके कंपास को, और ये हम लोग ऐसे काटते हैं, तो ये बन जाएगा मेरा साठ डिग्री का, ठीक है। फिर यहाँ रख करके यहाँ काटेंगे तो ये बन जाएगा एक सौ बीस डिग्री का, ठीक है। और यहाँ और यहाँ रख करके यदि ये ऐसे काट देते हैं हम लोग तो ये वाला बन जाता है हमारा नब्बे डिग्री का कोण। फिर ये वाला साठ है, एक बार कंपास को यहाँ रखेंगे और यहाँ काटते हैं, फिर कंपास को यहाँ रखेंगे और यहाँ काटते हैं, तो ये जो कटेगा इसको हम लोग ऐसे जो मिला देंगे तो ये वाला हो जाएगा तीस डिग्री का, ये वाला था मेरा साठ डिग्री का, और ये यहाँ से यहाँ था नब्बे डिग्री का, और ये टोटल एंगल था एक सौ बीस डिग्री का, ठीक है। तो हमारे पास अगला क्वेश्चन में कहता है नब्बे डिग्री के कोण बनाने को, तो सीधा हम लोग ऐसे रख करके ये बनाएंगे, यहाँ से यहाँ काटेंगे, फिर यहाँ रख करके यहाँ, फिर यहाँ रख करके यहाँ काट लेंगे, और ये मेरा नब्बे डिग्री का कोण बन जाएगा, ठीक है। फिर हम लोग ऐसे रख करके यहाँ पे पहले साठ बना लेंगे, फिर साठ को बनाने के बाद यहाँ कंपास रख के यहाँ, यहाँ कंपास रख के यहाँ, तो ये, ये वाला जो कोण बनेगा मेरा ये बन जाएगा तीस डिग्री का। तो हम आशा करते हैं कि आप इसके आगे का प्रश्न को भी सॉल्व कर लीजिएगा। तो और यदि नहीं सॉल्व होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, हम क्वेश्चन को आगे सॉल्व करके आप तक वीडियो बना के पहुंचाने का कष्ट करेंगे। तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और फिर पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।